स्टूडेंट जो छत्तीसगढ़ में bsc nursing करना चाहते हैं और आप लोगों ने comment किया था कि सर बताइए हमारा इतना रैंक है, हमें कौन सा कॉलेज जो है सेलेक्ट करना चाहिए, हमें कॉलेज मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा। जो भी आप लोगों ने क्वेश्चन किया था आप सभी का जवाब मैं दूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी का भी comment छूट जाए और आप फिर से comment करो कि सर आपने मेरे comment का रिप्लाई नहीं किया। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप में से जितने भी स्टूडेंट ने comment किया था सभी का comment का मैं रिप्लाई करूंगा और सभी चीज़ें आपको पूरा बताऊंगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिए, सभी का मैं जवाब इस वीडियो में दूंगा। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट मैं करना चाहता हूं, प्लीज़ मेरे व्लॉग को भी सपोर्ट कीजिए। इतने मेहनत से मैंने व्लॉग को बनाया है आप लोगों के लिए, तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है व्लॉग को भी सपोर्ट कीजिए। और आप सभी का comment का मैं रिप्लाई कर रहा हूँ, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो इनका क्वेश्चन है, सर मेरा बीस नंबर है, मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, प्राइवेट में एडमिशन मिलेगा कि नहीं, सर प्लीज़ बताइए। तो मैं आपको सच में बता दूँ, आपको प्राइवेट कॉलेज भी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि बीस नंबर है, बीस नंबर और जनरल कैटेगरी में नहीं मिल पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर और मेरा निवास और जाति 2017 में बना है, वो चलेगा कि नहीं या कुछ प्रॉब्लम होगा और न्यू बनाना पड़ेगा क्या? अगर न्यू बनाती हूँ तो एक महीने में निकल ही जाएगा। तो इनका क्वेश्चन ये है scholarship को लेकर है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को पता नहीं है कि जो पुराना जाति और निवास प्रमाण पत्र है वो अब नहीं चलता। आपका एडमिशन हो जाएगा लेकिन आपको scholarship में दिक्कत होता है। इससे अच्छा है आप जो है नया वाले जो लोक सेवा केंद्र आपके तहसील ऑफिस से बनते हैं वहाँ से आप जो है न्यू आय न्यू आय जाति और निवास प्रमाण पत्र आप बनवा लीजिए, जो एससी, एसटी और ओबीसी कैटेगरी के हैं जिनको scholarship मिलता है। इनका क्वेश्चन है, सर कितने नंबर वाले लोग करा सकते हैं काउंसलिंग? तो काउंसलिंग जो है, जो जिनका तो बीस नंबर है, पच्चीस नंबर, वो भी करा सकते हैं काउंसलिंग, लेकिन उन लोगों का नाम आने में बहुत कम चांस है। तो आपका जितना भी मार्क्स है आप लोग एक बार काउंसलिंग ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपको जो भी पता चलना चाहिए ना कि काउंसलिंग हम लोग कर रहे हैं और हम लोग काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए हैं। तो नंबर के हिसाब से मेरे से पूछे तो जिनका तीस से ज़्यादा मार्क्स है उन्हीं लोगों को जो है काउंसलिंग करना चाहिए, क्योंकि उनका ही कॉलेज मिलने का चांस है। इनका क्वेश्चन है फिर से कि सर मेरा पिछले साल प्राइवेट कॉलेज में कॉलेज की हूँ, तो क्या मुझे काउंसलिंग के लिए गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, प्लीज़ रिप्लाई दे दो। तो हाँ, मैं आपको बता दूं कि नर्सिंग का आपका सिर्फ बारहवीं के हिसाब से देखा जाता है। आपने अगर ग्रेजुएशन भी कंप्लीट किया हो या, या फिर आपने बीएससी सेकेंड ईयर किया हो या फिर बीएससी फर्स्ट ईयर किया हो तो वो आपका नहीं देखा जाएगा, आपको गैप सर्टिफिकेट ही बनवाना पड़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मैं एसटी स्टूडेंट हूँ, मेरा एज 25 साल है, क्या मैं इस एज में एडमिशन ले सकती हूँ या नहीं? तो मैं आपको बता दूँ कि जी हाँ, आप जो है एडमिशन ले सकते हैं। वैसे तो 23 या 24 वर्ष उम्र रहता है, लेकिन आपका 25 है फिर भी चलेगा, आप एडमिशन ले सकती हैं, काउंसलिंग कीजिए और आपको कॉलेज मिल जाएगा, तो आप जो है एडमिशन ले सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मैं एमएससी नर्सिंग में गवर्नमेंट सीट कितने होते हैं उस पर वीडियो बनाइए। तो एमएससी नर्सिंग से रिलेटेड आप जो है वीडियो बनवाना चाहते हैं तो ठीक है, नेक्स्ट में नेक्स्ट वीडियो मैं आप लोगों के लिए एमएससी नर्सिंग का भी मैं बना दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक तीन हज़ार नौ सौ चौहत्तर है और कैटेगरी रैंक छः सौ सैंतीस है, तो मैं काउंसलिंग करा सकती हूँ या नहीं, एससी कैटेगरी से हूँ। तो जी हाँ, आप जो है काउंसलिंग करा सकते हैं, काउंसलिंग कराइए, लेकिन आपको मैं बता दूं कि आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट मत करना, 10 के 10 आप जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट करना, और वो भी जो टॉप के नर्सिंग कॉलेज हैं टॉप 5 में, उनको तो सेलेक्ट ही मत करना, बाकी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मैं 29 साल की हूँ, क्या मैं bsc nursing कर सकती हूँ क्या? तो इनका क्वेश्चन है कि ये 29 साल की हैं, कर सकते हैं फिर नहीं, नहीं कर सकती हैं आप। आप जो है एक रहता है कि आप जो है रेगुलर जाते हैं और एक जो है प्राइवेट, तो आप सिर्फ जब जब प्रैक्टिकल होगा तब जा सकते हैं और उसके बाद जब एग्ज़ाम होता है तब आप जो है जा सकते हैं, लेकिन आप जो है नर्सिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक दो सौ चौरासी, कैटेगरी रैंक पचपन, फीमेल रैंक दो सौ इकतीस, फीमेल कैटेगरी रैंक उनचास है, तो मेरा गवर्नमेंट कॉलेज में होगा या फिर नहीं होगा? तो मैं आपको बता दूं कि आप फिक्स नहीं बता सकते कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज ही मिल जाएगा, लेकिन आप जो है तीन गवर्नमेंट कॉलेज सिलेक्ट कर सकते हैं और साथ जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, आपको कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर पिछले वीडियो के comment का कमेंट्स के वीडियो कब डालोगे? तो मैंने आज डाल ही दिया है, तो थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं बना देता हूँ वीडियो। तो हर जब जब आप लोग comment करेंगे मैं आप लोगों का comment का रिप्लाई दूंगा, तो प्लीज़ comment ज़रूर कीजिए। Next question, sir ji online counselling कैसे करें प्लीज़ बताइए। तो आप लोगों को ऑनलाइन काउंसलिंग करने के लिए नहीं आता तो मैं वीडियो में भी बना दिया हूँ, पहले भी मैं वीडियो बनाया था bsc nursing के ऊपर, तो उसमें भी मैंने बता दिया है और इस वीडियो में भी मैं आपको बता दूंगा कि आपको जो है bsc nursing का काउंसलिंग कैसे करना है, तो आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक एक सौ तिरालीस, कैटेगरी रैंक चौवन फीमेल कैटेगरी रैंक पैंतालीस ओ बी सी से हूँ। सर मुझे किस तरह का कॉलेज सेलेक्ट करना चाहिए, प्लीज़ रिप्लाई कीजिए सर। तो मैं आपको बता दूं कि आपका रैंक जो है बहुत अच्छा है। आप जो है चार गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए और छः जो है आपको प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट करना है। प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में आप जो टॉप टू कॉलेज है उनको सेलेक्ट मत करना, टॉप टू टॉप थ्री बाकी आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं और प्राइवेट कॉलेज भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका रैंक जो है बहुत अच्छा है, आपको कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, कितने मार्क्स वाले काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं? तो मैंने आपको बताया कि जिनका थर्टी मार्क्स से ऊपर है वो लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्योंकि उन्हीं लोगों को गवर्नमेंट तो नहीं मिल पाएगा, प्राइवेट कॉलेज से मिलने का चांस रहेगा। कम मार्क्स जिनका बीस पच्चीस मार्क्स हैं उनका शायद ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, मेरा ऑल ओवर रैंक तेरह सौ पैंतीस, कैटेगरी रैंक पाँच सौ बयालीस, फीमेल रैंक ग्यारह सौ उन्नीस, फीमेल कैटेगरी रैंक चार सौ बावन। सर प्लीज़ बताइए गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है या नहीं? तो मैं आपको बता दूं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, आपको सिर्फ प्राइवेट कॉलेज के लिए काउंसलिंग आप कीजिए और वो भी टॉप फाइव जो कॉलेज रहते हैं उन टॉप फाइव कॉलेज में से टॉप फोर कॉलेज को आप सिलेक्ट मत कीजिए, बाकी एक जो है आप टॉप फाइव में कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं, बाकी आप पूरा प्राइवेट कॉलेज ही सेलेक्ट कीजिए, गवर्नमेंट नहीं मिल पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ नवासी है, फीमेल कैटेगरी रैंक चार सौ दो और मेरा रैंक पाँच सौ एक है और इनका मार्क्स जो है सैंतीस है। क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा? प्लीज़ रिप्लाई। तो नहीं हो पाएगा, प्राइवेट कॉलेज ही आपको मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, मेरा बत्तीस नंबर है, ओबीसी में काउंसलिंग करा सकती हूँ, रैंक अट्ठारह सौ है। तो जी हाँ, आप काउंसलिंग करा सकती हैं, गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट मत करना, प्राइवेट कॉलेज ही सेलेक्ट करना, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज सिर्फ चार सौ दस सीटें हैं, चार सौ दस लोगों का ही गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन हो पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, मेरा ऑल ओवर रैंक एक सौ नौ है और कैटेगरी रैंक चालीस में ओबीसी से हूँ, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है क्या? तो जी हाँ, आपको गवर्नमेंट कॉलेज जो है मिल सकता है। आप जो है चार गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, छः जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर, मेरा सर मेरा चार हज़ार छिहत्तर रैंक है और इनका तीस। तो मैं आपको बता दूं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज का तो आप उम्मीद ही छोड़ दीजिए, आप जो है प्राइवेट कॉलेज के लिए काउंसलिंग कीजिए और हो सकता है कि आपको कॉलेज जो है मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन भैया, मेरा ऑल ओवर रैंक सोलह हज़ार छः सौ सत्रह है, प्राइवेट कॉलेज मिल सकता है क्या कोई सा भी? तो मैं आपको बता दूं आपको नहीं मिल पाएगा कोई भी प्राइवेट कॉलेज भी, गवर्नमेंट तो छोड़िए प्राइवेट कॉलेज भी नहीं मिल पाएगा। हाँ, लेकिन स्पॉट राउंड का काउंसलिंग जब होगा ना तब उसमें आप जो है करा सकते हैं, लेकिन आपको नहीं मिल पाएगा अभी गवर्नमेंट और प्राइवेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा ऑल ओवर रैंक दो हज़ार पाँच सौ बहत्तर, कैटेगरी रैंक आठ सौ पंद्रह, फीमेल कैटेगरी रैंक सात सौ पैंतीस है। सर क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? प्लीज़ बताइए। गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ छत्तीस, कंबाइंड रैंक चार सौ बयालीस। तो मैं आपको बता दूं, आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए अप्लाई मत कीजिए, आप सिर्फ प्राइवेट कॉलेज ही देखिए, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो मैं काउंसलिंग कैसे करूं, प्लीज़ रिप्लाई मी। तो कास्ट सर्टिफिकेट तो जो अगर आप जो है अगर जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको नहीं लगेगा। अगर आप S C S T O B C category के हैं काउंसलिंग आप करा सकते हैं, लेकिन आपको एडमिशन के टाइम जो है अगर आप S C S T O B C के स्टूडेंट हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट जाति प्रमाण पत्र जो है लगता ही है। अभी भी क्या है, आप जो है पंद्रह या बीस दिनों में बन जाता है, आप लोगों का काउंसलिंग तो चल रहा है, तब तक बनवा लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक छः सौ तिरानवे और कैटेगरी रैंक दो सौ बयानवे है, फीमेल कैटेगरी रैंक इनका पाँच सौ चौहत्तर है, फीमेल कैटेगरी रैंक दो सौ अड़तीस, टोटल मार्क्स ऑब्टेन थर्टी फाइव है। तो बताइए ना मेरे को गवर्नमेंट कॉलेज में हो जाएगा क्या? नहीं हो पाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, प्राइवेट कॉलेज ही मिल पाएगा, प्राइवेट कॉलेज के लिए ही काउंसलिंग आप कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मैं ओबीसी से हूँ, मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ तिहत्तर है, कैटेगरी रैंक दो सौ नौ, फीमेल रैंक एक सौ तिहत्तर है। सर मुझे क्या एक भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो आप जो है दो गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, बाकी आठ जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए। आई होप कि आपको मिल जाए, लेकिन मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, सिर्फ प्राइवेट कॉलेज ही आपको मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैया मेरा ऑल ओवर रैंक एक सौ पचहत्तर, कैटेगरी रैंक तैंतीस, फीमेल रैंक एक सौ बयालीस, मार्क्स जो है इकचालीस। तो मैं आपको बता दूं आप जो है पांच गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए और पांच जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है। तो जो टॉप टू का गवर्नमेंट कॉलेज उनको सेलेक्ट मत करना, बाकी आप पाँच जो है गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए और टॉप फाइव आप जो है प्राइवेट कॉलेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका मार्क्स जो है बहुत अच्छा आपको कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मैं एससी कैटेगरी से हूँ, कैटेगरी रैंक अस्सी है, मैंने एमएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, प्लीज़ रिप्लाई, गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है या नहीं? तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है, इसके ऊपर मैं अलग से आप लोगों के लिए एमएससी नर्सिंग के लिए वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक एक सौ छियासी, कैटेगरी ओबीसी इकहत्तर है, तो मुझे कौन सा मुझे कौन से कॉलेज को प्रेफरेंस देना चाहिए सर, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? तो जी हाँ, आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। तो आप जो है तीन गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, सात जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए। अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको इस कॉलेज को सेलेक्ट करना चाहिए तो आप नहीं करेंगे ना। तो आप जहाँ जिस भी शहर के हो, जहाँ आपके पास पड़ते हैं वहाँ आप काउंसलिंग कर सकते हैं। जैसे चंदूलाल चंद्राकर बहुत ही अच्छा है, आदर्श नर्सिंग इंस्टीट्यूट है, सृष्टि है, तो आप इन प्राइवेट कॉलेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं जो कि बहुत अच्छे हैं। बाकी आप देख लीजिए, आपको कॉलेज मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन सर मेरा कैटेगरी रैंक दो हज़ार नौ सौ पैंसठ, ऑल ओवर रैंक आठ हज़ार छः सौ छियानवे, टोटल मार्क्स सत्ताईस है। मैं ओबीसी से बिलोंग करता हूँ, प्लीज़ बताइए कि मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं। तो मैं नहीं मिल पाएगा गवर्नमेंट कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज में ही काउंसलिंग कीजिए। पायल का तो मैंने आपको बता दिया कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है, तो आप जो है चार से पाँच गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद आप जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑल ओवर रैंक दो हज़ार छः सौ तिरपन, कैटेगरी रैंक आठ सौ चवालीस, फीमेल रैंक बाईस सौ इकहत्तर, फीमेल कैटेगरी रैंक सात सौ पैंसठ है। सर प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा या नहीं? तो जी हाँ, आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। इनका क्वेश्चन है सर क्या टेंथ और ट्वेल्थ के बेसिस पर भी डिपेंड करता है या सिर्फ एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिज़ल्ट पर? तो आपके बीएससी नर्सिंग जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिज़ल्ट पर ही डिपेंड करते हैं, आपके बारहवीं में कितना भी परसेंट उस पर डिपेंड नहीं करता। Next question all over rank बारह हज़ार नौ सौ सैंतीस, तो आपको मैं बता दूं आपको गवर्नमेंट कॉलेज भी नहीं मिल पाएगा और प्राइवेट कॉलेज भी नहीं मिल पाएगा। Next question sir all over rank सात सौ उनहत्तर, ओबीसी कैटेगरी रैंक तीन सौ बीस, फीमेल कैटेगरी रैंक दो सौ पैंसठ। सर क्या एक भी गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस है? तो यार एक भी गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस नहीं है, हाँ, लेकिन प्राइवेट कॉलेज मिलने का चांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन इनका मार्क्स जो है थर्टी टू बत्तीस है, तो आपको मैं बता दूं गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, आप सिर्फ प्राइवेट कॉलेज में ही काउंसलिंग कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन सर मेरा कैटेगरी रैंक तीन सौ सैंतालीस, तो मैं आपको बता दूं कि आपको भी प्राइवेट कॉलेज ही मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बता दूं आपका भी रैंक थोड़ा ज़्यादा है, तो आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट मत कीजिए, पूरा प्राइवेट कॉलेज ही सिलेक्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन सर अगर बीएससी नर्सिंग गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया और हम उसे एडमिशन ले भी ले और इसके अगले साल अगर नीट में सिलेक्शन हो जाता है तो क्या मुझे गवर्नमेंट नर्सिंग को बीच में छोड़ सकते हैं? तो जी हाँ, आप जो है आ, आपका जो है यदि नीट में सिलेक्शन हो जाता है तो आप जो है नर्सिंग को छोड़ सकते हैं। Next question sir private BSc nursing में बॉन्ड होता है कि नहीं, अगर कोई बीच में सीट छोड़ता है तो उसे कितना पे करना होगा? तो ये आपका स्पॉट राउंड के काउंसलिंग में होता है, अभी नहीं होता। आपका सिलेक्शन हो गया तो आप बीच में छोड़ना चाहते हैं तो आप छोड़ सकते हैं, आपको कोई भी फीस नहीं देना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर मेरा ऑल ओवर रैंक तीन सौ पंचानवे है, मैं O B C A O B C के हैं, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है क्या? तो हाँ, आप जो है तीन गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए और चार जो है प्राइवेट कॉलेज से और सात जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, आपको कॉलेज मिल जाएगा। एक परसेंट चांस है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन बाकी नब्बे परसेंट चांस है आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ अड़तीस कैटेगरी एस सी के है या छप्पन है, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो कौन से सेलेक्ट करूँ? तो जी हाँ, आप जो है जहाँ भी आपके सिटी पड़ता है वहाँ आप जो है कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका रैंक अच्छा है, लेकिन एक या दो ही गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, थोड़ा सा रैंक आपका ज़्यादा हो गया। और बाकी आप जो है प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। आप जो टॉप प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट करेंगे वो भी आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलह हज़ार छः सौ सत्तर हैं और मार्क्स तेईस हैं, तो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है क्या? कुछ चांस है? तो कोई भी चांस नहीं है क्योंकि आपका रैंक बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ पैंतीस है, मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, तो मैं आपको बता दूँ आप जनरल कैटेगरी से हैं, आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक तीन सौ पंचानवे और O B C category rank एक सौ पचहत्तर है, तो आपको भी गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, सिर्फ प्राइवेट कॉलेज में ही काउंसलिंग कीजिए। पाँच हज़ार छः सौ पंचानवे, तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है प्राइवेट कॉलेज मिलने का भी चांस कम है, लेकिन फिर भी आप जो है टॉप फाइव पे जो प्राइवेट कॉलेज है उनको सेलेक्ट मत कीजिए, बाकी पचहत्तर जो है प्राइवेट कॉलेज है उसमें से आप देख लीजिए कौन से कॉलेज आपको चाहिए, आप सेलेक्ट कीजिए। मिलने का चांस थोड़ा सा कम है प्राइवेट कॉलेज भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका तो मैंने बता दिया है कि आपको गवर्नमेंट नहीं मिल पाएगा, प्राइवेट कॉलेज की मिल जाएगा। सर जी comment का रिप्लाई क्यों नहीं करते ऑल ओवर रैंक? तो मैंने आपके comment का भी रिप्लाई कर दिया कि आपका चांस है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा और प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, दोनों आप सेलेक्ट कीजिए, आपको कॉलेज जो है मिल जाएगा। तो मैं सभी का comment का रिप्लाई करता हूँ, थोड़ा सा अब वेट किया कीजिए ताकि जब बहुत से लोगों का पूरा comment आ जाए उसके बाद वीडियो बनाना ठीक रहता है, क्योंकि आप लोगों ने दो चार जने ने comment कर दिया उसके बाद फिर और बाकी लोग comment करते हैं कि comment का रिप्लाई कीजिए, तो सभी के comment का रिप्लाई तुरंत नहीं कर सकते ना, तो इसीलिए एक ही वीडियो में आप लोगों का comment का मैंने रिप्लाई कर दिया। तो आई होप कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आपको पसंद आए। अगर जानकारी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, और आपका कोई भी डाउट्स हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो थैंक यू.